हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो ये जो क्लिप है ये एक महीने पहले की है और हम लोग राशन लेने के लिए आए थे और मैं और भी कोई ब्लॉग नहीं बनाई थी। तो यहाँ पर हम लोग बैठे हैं, शाम हो गई थी तो बच्चों को भूख लग रही थी, तो सोचे कि चलो थोड़ा हल्का फुल्का खा पी लिया जाए और ये पार्टी दे रहे हैं। वैसे तो हम लोग कहीं जाते हैं तो ज़्यादा खाना पीना नहीं ये करते, लेकिन आज अपने से ही बोले कि चलो कुछ खा पी लेते हैं, तो ये मौका गंवाने वाले नहीं है।
तो आज की पार्टी इनकी तरफ से है ना। आज ये बहुत ज़्यादा खुश हैं, इसीलिए हम लोग को पार्टी दे रहे हैं और क्या क्या खिलाएंगे वो यही बताएंगे। बोलिए मैडम, क्या क्या ऑर्डर करें?
Order order order
order order order.
और ये जो रेस्टोरेंट है ना, ये बहुत ही अच्छा रेस्टोरेंट है और अभी नया ही खुला है। और जीसू खाया है टिश्यू पेपर <laughs> यानी कि जीसू अभी रसमलाई खाया और भी कुछ खाने के लिए ये तैयार नहीं था, लेकिन जब हम लोग बोले ना कि फुल्की खाएंगे तो ये बोला हाँ हाँ मैं भी खाऊंगा। तो हम लोग चारों लोग अपने लिए फुल्की मंगा लिए हैं, जबकि मैं उतना खाती नहीं हूँ, मैं सिर्फ दो ही खाऊंगी और बाकी ये लोग फिर आपस में शेयर कर लेंगे। ये लोग को जब गोलगप्पा खाना रहता है ना तो मुझे ज़रूर लेके जाते हैं, क्योंकि जानते हैं कि मम्मी ज़्यादा खाएंगी नहीं, बाकी यही लोग इंजॉय करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग इनका मुंह देख रहे हैं, क्योंकि आ, ना हम लोग मना किए थे कि पिज़्ज़ा उज़्ज़ा कुछ भी नहीं खाएंगे, लेकिन ये पैक करवा लिए, बोले कि एक पिज़्ज़ा पैक कर दो। और यहाँ पे आ गया है चाउमीन और बहुत टेस्टी था। मुझे ना क्या कहते हैं कि क्या बोले, हाँ गोलगप्पा से अच्छा <laughs> मुझे चाउमीन लग गया। चाउमीन अच्छा था, जीसू अपने लिए नहीं मंगाया था, लेकिन जब हम लोग को देखा तो वो भी खाया, उसको भी अच्छा लगा। और बाद में रसमलाई खाते हैं हम लोग।
हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो बहुत लोग कमेंट करते हैं कि दी जब आप बोलती है ना I hope आप लोग अच्छे ही होंगे, तो ये बहुत अच्छा लगता है। तो बस आपको अच्छा लगता है तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। तो अभी शाम का साढ़े पाँच हो रहा है, ये ऑफिस गए हैं और अभी इनके आने का टाइम हो रहा है। और मैं एक घंटे से बेड पर लेटी हूँ, सोच रही थी कि सो जाओ सो जाओ, लेकिन आज पता नहीं क्यों नींद ही नहीं आ रही है। जमाई तो आ रहा है लेकिन नींद नहीं आ रही है। और जिया अभी मुझे बना के दी थी कॉफ़ी, और मैं और जिया दोनों लोग कॉफ़ी पिए थे। कॉफ़ी आजकल बहुत अच्छा बनाने लगी है, तो मैं चाय कैंसिल कर दी हूँ और अब मैं पीने लगी हूँ कॉफ़ी। तो कॉफ़ी पिए, काफ़ी अच्छा था। और आप लोग शादी कितना एंजॉय किए? शादी के बाद आज हम लोग मिल रहे हैं। और आज डेट बता दूँ ना, तो आज डेट है थर्टीन फेब, यानी कि फरवरी हो गया, जनवरी से ना फरवरी हो गया, पूरा एक महीना आप लोगों से बात नहीं हुई, मुलाकात नहीं हुई, पूरी जनवरी चली गई। शादी का ना इतना सारा क्लिप था, और मैं और भी आप लोग के साथ शेयर करती, जैसे मॉर्निंग का जो रिसेप्शन था उसकी कोई भी वीडियो आप लोग को नहीं मिली। रीज़न ये हुआ कि मैं अपना फ़ोन वाला आप लोग से बताई थी ना कि फ़ोन काम ही नहीं कर रहा था, वो जो कार्ड लगता है ना मेमोरी कार्ड वाला, तो वो काम नहीं कर रहा था, उसकी वजह से मेरा जो फ़ोन में शूट हुआ वो था ही नहीं। और बिलाल मुझे ना पूरा लैपटॉप दे दिया था, बोला भाभी जो भी आपको वीडियो चाहिए वो पेन ड्राइव में ले लीजिए। तो मैं थोड़ा सा ना संकोची हूँ, किसी का भी सामान छूने से ना मुझे पता नहीं क्यों बहुत डर लगता है, जबकि वो मुझे दे दिया था। और ऐसा भी नहीं है कि लैपटॉप मुझे चलाना नहीं आता या जीसू को नहीं आता है, लेकिन मैं उसका लैपटॉप नहीं छुई। तो मैंने ना बाजी के बेटे यानी आकिब से कहे कि बेटा तुम डाल दो, जो भी मैं वीडियो बोल दे रही हूँ तो उसको पेन ड्राइव में डाल दो। तो वो किया, मैं सेलेक्ट भी कर ली, सब कुछ हो गया। पता नहीं क्या हुआ, पेस्ट वाला कॉपी पेस्ट जो होता है ना, तो शायद उसमें आकिब से कोई गलती हो गई। और जब मैं पेन ड्राइव वहां से ले आई, बहुत खुश होके ना बारात और वो जो मॉर्निंग का रिसेप्शन था सब कुछ ले आई। जब यहाँ पे आके और लैपटॉप पे लगा के मैं सोची लाओ देखूं, तो पूरा पेन ड्राइव खाली था, तो मेरे पास एक भी क्लिप नहीं थी। और दोनों लोग जीसू और ये दोनों मेरे पे गुस्सा रहे थे, बोले कि तुमको एक बार देखना तो चाहिए था। हाँ गलती हो गई मुझसे। और मुझे ना पता नहीं क्यों ये मेरा शुरू से आदत है कि मैं थोड़ा ना किसी का सामान छूने में बहुत ज्यादा डरती हूँ, बहुत ज्यादा। अपना सामान हो तो धड़ल्ले से कर लो, लेकिन नहीं हो पाता है। तो चलिए कोई बात नहीं, मैंने वैसे बहुत सारी वीडियोस अपलोड की, पूरी शादी आप लोग को घुमाए, तो मुझे भी अच्छा लग रहा था जब आप लोग घूम रहे थे <laughs> तो मुझे भी अच्छा लग रहा था एक बार और मैं घूम रही थी। तो चलिए अभी शाम का टाइम है और अभी जो आप लोग क्लिप देखे ना, तो ये हम लोग गए थे, आ, मेरे ख्याल से जब हम लोग आए थे ना तभी गए थे राशन लेने के लिए। ये तब का क्लिप था और ज्यादा मैं बनाई नहीं थी, लेकिन हाँ जब हम लोग बैठे थे एंजॉय कर रहे थे तो थोड़ी सी क्लिप बना ली थी जो आप लोग साथ शेयर किए थे। तो चलिए चलते हैं, पहले बेड और ठीक करते हैं। ये देखिए <laughs> और इधर देखिए। हम्म। तो अभी पहले बेड और ठीक कर लेते हैं और फिर मिलते हैं। और आज मैं आप लोग के साथ ना एकदम बिग वाला announcement करने वाली हूँ और सब लेडीज एकदम तैयार हो जाइए, क्योंकि मैं करने वाली हूँ गिव अवे अपने channel पे ना, फर्स्ट टाइम गिव अवे करने वाली हूँ। और अभी मैं छोटा प्रोडक्ट लाई हूँ और उसके बाद अगर ये अच्छा चलाना तो फिर बाद में आगे और भी गिव अवे चलेगा। तो सब लोग रेडी रहिए, एक दो दिन या तीन दिन चार दिन ऐसा जब, अब क्योंकि अभी मैं बनाई नहीं हूँ ना, तो बस गिव अवे करने वाली हूँ। आप लोग एकदम तैयार रहिए, लेडीज तैयार रहिए, क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है ये सिर्फ लेडीज के लिए है।
और आप लोग हमेशा बोलते थे ना कि दी ये वाला जो प्रोडक्ट है ये कैसा है, ये कैसा है, तो इस बार आप लोग को मौका मिल रहा है, आप लोग बताइएगा कि ये प्रोडक्ट कैसा है। वैसे तो बोलूँगी बहुत जल्द आप लोग को ये न्यूज़ दूं और announcement करूं और बहुत छोटा सा मैं रखूंगी जिससे कि हर कोई इसमें पार्टिसिपेट कर पाएगा और अपना प्यार मुझे दे पाएगा, जिसका प्यार मुझे सबसे अच्छा लगा। यानी कि आप ये समझ लीजिए कि valentine डेज का एक वो मिल रहा है, जितना मुझे जो भी प्यार करता होगा और मुझे अच्छे अच्छे कमेंट करेगा ना, बस ये प्रोडक्ट उन्हीं के लिए रहेगा। अभी कोई एक लकी मेरी जो सब्सक्राइबर होंगी उनको गिव अवे मिलने वाला है। क्या मिलने वाला है आप लोग इंतजार करिएगा। तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में, ये आ जाएं और चाय वाय पी लें, थोड़ा सा मैं भी फ्रेश हो लूँ और नींद तो आई नहीं, तो चलिए फिर घर और थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं। अब तो काम धाम करना ही करना है, तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में।
तो घर ठीक करने से पहले मैं सोची कि अपने आप को ठीक कर लूँ, क्योंकि बाल खुला रहता है ना और बार बार मुंह पर आता है तो पता नहीं क्यों मुझे अच्छा नहीं लगता है, <laughs> गुस्सा आने लगती है। तो मैं सोची कि सबसे पहले मुंह धो लूँ और बाल झाड़ लेते हैं और उसके बाद फिर घर का काम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि एक बार घर के काम में अगर हाथ लगा लीजिए फिर टाइम नहीं मिल पाता है अपने लिए। और सही बताऊं, जब मैं ब्लॉगिंग नहीं करती हूँ ना, जैसे मान लीजिए कभी ऐसा हो जाता है कि वीडियो नहीं बनता है तो मैं अपने आप पे ध्यान भी नहीं देती हूँ। मैं सोचती हूँ अरे चलो किसको दिखाना है, लेकिन आप लोगों की वजह से ही मैं थोड़ा सा अपने आप को भी मेंटेन कर लेती हूँ। तो यहाँ पे आ, मैं सबसे पहले बाल झाड़ रही हूँ और बाल ना अब मेरी मजबूरी हो गया है कि पौनी बनाना, क्योंकि वो जो गूँथते हैं ना तो वो नहीं हो पाता है, क्योंकि बाल मेरा आ, सही नहीं है, ऊपर नीचे है ना, तो जब गूँथते हैं तो इधर उधर से निकल जाता है और आधे घंटे के अंदर ही बाल सारा खुल जाता है। तो यहाँ पे पौनी बन चुकी है और यहाँ पे मैं लगा रही हूँ मॉइस्चराइज़र, जैसा कि मैं एक ही बस यूज़ करती हूँ और भी कोई क्रीम यूज़ नहीं करती हूँ। तो मॉइस्चराइज़र लगा लिए हैं और अब काम करना स्टार्ट करेंगे। और आज तो मैं लिप बाम भी नहीं लगाई और होठ ना बहुत ज़्यादा फट रहा है, क्योंकि इधर बीच अपने आप पे ध्यान नहीं दिए, कुछ यूज़ नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मेरा होठ फट गया। तो अब पहले जगह जगह से सामान उठा ले, क्योंकि बच्चे ना दोपहर में क्या हुआ कि जीसू जब स्कूल से आया, स्कूल खुल चुका है तो स्कूल से आया ना तो यहीं पे बैठ के खाना खा रहा था, मैं लेट गई थी तो फिर यहीं पे बर्तन रखा हुआ था, तो सबसे पहले उसको हटा लेते हैं सब और फिर बिस्तर भी ठीक कर देते हैं। ब्लैंकेट का जो सिलाई कर दी थी ना कवर को, तो अब इसे भी खोलना है दोनों ब्लैंकेट का। लेकिन अब टेंशन ये है कि अगर अभी ब्लैंकेट उठा के रखेंगे ना तो दूसरे दिन देखिएगा कि बारिश शुरू हो जाएगी और ठंड आ जाएगी। तो मैं सोच रही हूँ कि एक दिन और रुक जाऊँ, एक दिन और रुक जाऊँ। वैसे मैं बहुत परेशान हूँ कि जल्दी से बस खोल के और सारा धो धो के ना अंदर बक्से में डाल दें, क्योंकि ठंडी का जो है स्वेटर वोटर बहुत ज़्यादा फैल जाता है। तो एक तो वो लगा रहता है कि फटाफट करके रख दो, लेकिन मेरे साथ अधिकतर ऐसा होता है कि जब मैं उठा के ब्लैंकेट रख देती हूँ तभी ठंड वापस आ जाती है। तो यहाँ पे अभी मैं वीडियो की एडिटिंग भी कर रही थी ना, तो ईयरफोन हटा दी और इसको छुपाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। आजकल जीसू ले लेके भाग जाता है, अपना वाला ईयरफोन ख़राब कर चुका है और अब मेरा लेके चला जाता है। तो यहाँ पे बस अब इसको ब्लैंकेट को ठीक कर देते हैं। और ये चेयर ना मुझे बहुत परेशान कर रहा है क्योंकि ज़्यादा स्पेस नहीं है तो बैठ भी नहीं पाई है और कोई काम भी नहीं हो पाता है। तो आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा होगा तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और फिर मिलेंगे कल नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं।